आज का सवाल नंबर एक, भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान गवर्नर जनरल काउंसिल के विधि सदस्य के रूप में कौन नियुक्त हुआ था? A Raja Kishori Lal Goswami, B Satyendra Sinha, C Tej Bahadur Sapru, D Motilal Nehru. सही उत्तर है बी सत्येंद्र सिन्हा। सवाल नंबर दो, भारत में ब्रिटिश शासन के संबंध में भारतीय कानूनी आयोग का लोकप्रिय नाम है? A Hunter commission commission, B Sadler, C cabinet mission, D Simon commission. सही उत्तर है डी साइमन कमीशन। सवाल नंबर तीन, निम्नलिखित में से कौन भारत के प्रथम कानून मंत्री थे? A T Krishnamachari, B Dr B R Ambedkar, C Maulana Abul Kalam Azad, D Jawaharlal Nehru. सही उत्तर है बी डॉ बी आर अंबेडकर। सवाल नंबर चार, निम्नलिखित में से किस कानून ने भारत में ब्रिटिश शासन की नींव रखी? ए पिट्स इंडिया अधिनियम सत्रह सौ चौदह, बी भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बाईस, सी भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ, डी विनियमितीकरण अधिनियम सत्रह सौ तिहत्तर। सही उत्तर है डी विनियमितीकरण अधिनियम सत्रह सौ तिहत्तर। सवाल नंबर पांच, निम्नलिखित में से कौन उन्नीस सौ छियालीस सैंतालीस के दौरान अंतरिम सरकार में भारत के वित्त मंत्री थे? A R N K Shanmukham Chetty, B Chintaman Rao Deshmukh, C Liaquat Ali Khan, D John Mathai. सही उत्तर है सी लियाकत अली खां। सवाल नंबर छह है, निम्न में से किस अधिनियम के द्वारा अंग्रेजों ने भारत में पहली बार सांप्रदायिक निर्वाचन व्यवस्था की शुरुआत की? ए भारतीय परिषद अधिनियम 1919, बी भारतीय परिषद अधिनियम 1861, सी भारत शासन अधिनियम 1909, डी भारत शासन अधिनियम अठारह सौ बानवे। सही उत्तर है सी भारत शासन अधिनियम 1909। सवाल नंबर सात, भारत शासन अधिनियम 1919 मुख्यतया किस पर आधारित था? ए मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार, B Ramsay MacDonald award, C Nehru report, D Morley Minto सुधार। सही उत्तर है ए मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार। सवाल नंबर आठ, भारत में ब्रिटिश शासनकाल की अवधि में बनाए गए निम्न अधिनियमों में से किसे निक्षेपण अधिनियम डिवोल्यूशन रूल के नाम से जाना जाता है? ए भारतीय परिषद अधिनियम 1909, बी भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अठानवे, सी भारत शासन अधिनियम 1919, डी भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ। सही उत्तर है बी भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अठारह।
सवाल नंबर नौ, योग्यता के आधार पर भर्ती का विचार सर्वप्रथम किसमें व्यक्त किया गया था? ए इस्लिंगटन आयोग, बी ली आयोग, सी मैक्सवेल समिति, डी मैकाले समिति। सही उत्तर है डी मैकाले समिति। सवाल नंबर दस, निम्न में से किस अधिनियम के द्वारा प्रांतों में आंशिक उत्तरदायी सरकार की स्थापना की गई? ए भारतीय परिषद अधिनियम अठारह बी भारत शासन अधिनियम 1935, सी भारतीय परिषद अधिनियम अठारह में, डी भारत शासन अधिनियम 1919। सही उत्तर है डी भारत शासन अधिनियम।